हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आई होप आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आप ही के यूट्यूब चैनल में। मेरे सभी मित्र मस्त और स्वस्थ होंगे, इसी उम्मीद और आशा के साथ में आज की वीडियो की शुरुआत करूँ फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज मैं आपसे शेयर करूँगी अपने गार्डन में जो लगे हुए हैं एक इंच के, दो इंच के, तीन इंच और चार इंच के पॉट में लगे हुए प्लांट हैं और जो कि बहुत अच्छे से चल रहे हैं सभी प्लांट। और कौन कौन से प्लांट हैं जो कि इन छोटे छोटे कंटेनर में, छोटे छोटे डिब्बों में आराम से चल जाते हैं, आज मैं आपसे यही शेयर करने वाली हूँ फ्रेंड्स। और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। फ्रेंड्स चलिए देख लेते हैं ऐसे कौन-कौन से पौधे हैं जो कि इन छोटे-छोटे कंटेनरों में लगे हुए हैं और जो कि बहुत आराम से चल रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहला पौधा रियू का प्लांट है जिसे बोट लिली कहा जाता है और ये कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है। और ये देखिए एक छोटी सी bottle है जिसे कट किया हुआ है और ये कट करने के बाद जो है तीन से चार इंच की bottle बनी है और जिसमें ये पौधा बहुत ही अच्छे से चल रहा है। तो देखिए ये सबसे पहला पौधा है फ्रेंड्स और ये इतना hardyplant है कि आप इसे कटिंग से जो है आसानी से ग्रो कर सकते हैं और ये इन छोटी छोटी बोतलों में आराम से चलता है। वैसे ये बड़े कंटेनर में भी चलता है लेकिन छोटे कंटेनरों में भी आराम से चलता है। तो ये लगा हुआ है छोटी सी bottle में। देखिए फ्रेंड्स कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये करवा चौथ की छोटी सी मटकी है और ये मेरे ख्याल से दो से तीन इंच की मटकी होगी। और इसमें भी देखिए मेरा ये स्पाइडर प्लांट बहुत अच्छे से चल रहा है। कितनी छोटी सी मटकी है फ्रेंड्स, दो इंच या तीन इंच की मटकी में भी प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो कर जाते हैं। तो अगर इस प्रकार आपके घर में भी करवा चौथ की मटकियाँ रखी हुई हों तो उनका उपयोग आप करिए, उनमें प्लांट लगाइए। देखिए फ्रेंड्स कितने अच्छे से ये प्लांट ग्रो भी कर रहा है और इसमें देखिए ये भी जो है पानी का सिस्टम भी बना हुआ है तो इसमें पानी भी नहीं रुक पाता है। बहुत ही अच्छे से ये प्लांट मेरा ग्रो कर रहा है, देखने में भी बहुत ही क्यूट लग रहा है। ये देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है, छोटा सा कंटेनर और उसमें ग्रो किया हुआ है ये प्लांट। तो ये प्लांट आप आराम से छोटे से कंटेनर में लगा सकते हैं, आराम से चलेगा ये पौधा आपका। अगला पौधा फ्रेंड्स ये देखिए, ये दो इंच का पॉट है और इसमें लगा हुआ है ये देखिए मेरा स्पाइडर प्लांट जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है। आप देखिए कितनी अच्छी ग्रो कर रहा है ये प्लांट। तो ये प्लांट भी फ्रेंड्स बहुत ही छोटे छोटे कंटेनर में आराम से चल जाता है। देखिए दो इंच का पॉट है, बहुत ही छोटा सा पॉट है और इसमें प्लांट की आप ग्रोथ देख सकते हैं फ्रेंड्स। आप ये देखिए कितनी अच्छी ग्रोथ है इस प्लांट की। तो स्पाइडर प्लांट भी आप आराम से इन छोटे छोटे कंटेनर में लगा सकते हैं और ये आराम से चलेंगे फ्रेंड्स। ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स छोटी सी bottle है, इसे कट करके जो है बनाया गया है। ये तीन इंच की bottle है और जिसमें चल रहा है ये मेरा जेट प्लांट। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स। ये जेट प्लांट भी छोटे से छोटी bottle हो, छोटे से छोटे कंटेनर में आप आराम से लगा सकते हैं। ये बहुत ही छोटे से कंटेनर में भी आराम से चलता है। तो देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स। ये देखिए छोटी सी bottle है, नन्ही सी bottle, और इसमें चल रहा है ये जेट प्लांट जो कि आराम से चल रहा है, आराम से अच्छे से ग्रो कर रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये यूफोरमिलिया का प्लांट है, ये कटिंग से बहुत ही आसानी से लग जाता है। और ये देखिए कितनी छोटी सी bottle है फ्रेंड्स, मुझे लगता है ये तीन से चार इंच की bottle है और जिसमें ये प्लांट बहुत ही आसानी से चल रहा है। ये देखिए ये बड़े पॉट में भी आराम से चलता है फ्रेंड्स, लेकिन ये छोटे छोटे प्लांटर में भी आराम से चलता है। तो ये देखिए ये कितनी छोटी सी bottle है फ्रेंड्स और इसमें लगा हुआ है, ये कटिंग से तैयार पौधा है और बहुत ही आराम से ये पौधा लग रहा है। तो इन छोटी छोटी जो कंटेनर हों, bottle हों, उनमें आराम से पौधे चलते हैं फ्रेंड्स। ये बहुत ही छोटी bottle है, बहुत ही छोटी bottle, ये देखिए इसमें चल रहा है ये मेरा पौधा और बहुत ही अच्छे से ग्रो भी कर रहा है।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये भी जो है तीन इंच के करीबन जो है bottle है और इसमें ये लगा हुआ है रियो का फिर से मेरा प्लांट और इसमें जो है पर्सलिन भी लगी हुई है कटिंग से। तो ये देखिए, ये इतनी छोटी सी bottle में आराम से चल रहा है यह पौधा। और भी प्लांट्स हैं ऐसे फ्रेंड्स जो कि आराम से इनमें छोटी छोटी कंटेनर हो, दो इंच, तीन इंच के आराम से चलते हैं ये पौधे। तो ये देखिए छोटी सी bottle में लगा हुआ मेरा प्लांट। फ्रेंड्स, ये देखिए कितनी छोटी सी bottle है, मुझे लगता है ये चार से पाँच इंच की bottle होगी और जिसमें मेरा ये चल रहा है ड्रेसिना का प्लांट जो कि बहुत अच्छे से चल रहा है। आप देख सकते हैं प्लांट की हेल्थ और प्लांट की ग्रोथ कितनी अच्छी है। तो फ्रेंड्स, ऐसा नहीं है कि इन छोटी छोटी एक इंच, दो इंच या चार इंच के गमले हों, चाहे छोटी छोटी बोतलें हों, इनमें प्लांट ग्रो नहीं होते हैं, आराम से प्लांट ग्रो होते हैं। तो ये देखिए ये कितनी छोटी सी bottle में लगा हुआ मेरा प्लांट ड्रेसिना का, ये देखिए। ये देखिए फ्रेंड्स, अगला पौधा छोटी सी bottle को कट करके बनाया है। ये मुझे लगता है दो इंच के करीबन होगा और इसमें देखिए दो इंच के पॉट में भी देखिए फ्रेंड्स ये प्लांट आराम से चल रहा है और कितना प्यारा भी लग रहा है। ये ड्रेसिना की कटिंग लगी है। तो ये पौधा भी इस तरह आप कटिंग से जो है इन छोटे छोटे देखिए दो इंच तीन इंच के गमले में आराम से लगा सकते हैं। ये देखिए छोटी सी bottle को कट कर दिया गया है और इसमें लगा दिया है गया ये पौधा और जो कि आराम से चल रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दो से तीन इंच का जो जार है, ये कांच का जार था, रसोई घर से निकला हुआ बेकार कांच के जार में देखिए मैंने कैक्टस ग्रो किया हुआ है और देखिए कैक्टस कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स, इस छोटे से जार में लगा हुआ है। तो ये देखिए अगर इस तरह आपके घर में भी रसोई में से निकले छोटे छोटे जार, छोटे छोटे कंटेनर एक इंच दो इंच के, तो आराम से आप उनमें प्लांट लगाइए। और ये देखिए ये बहुत अच्छे से ग्रो कर रहा है और बहुत ही खूबसूरत भी दिखाई दे रहा है। ये देखिए बहुत अच्छी ग्रोथ है इस प्लांट की भी। अगला देखिए फ्रेंड्स, ये bottle को कट करके जो है चार इंच के करीबन बनाया हुआ है और इसमें चल रहा है ये मॉस रोज का पौधा जो कि आराम से कटिंग से चलता है। ये पौधा एक ऐसा पौधा है फ्रेंड्स, ये छोटे से छोटे कंटेनर में भी बहुत ही आराम से चलता है। ये देखिए, और दूसरा ये देखिए, ये भी बिसलेरी की bottle है जिसे जो दो इंच का बनाया गया है और ये देखिए इसमें लगी है ये पर्सलिन की कटिंग और जो कि बहुत आराम से चल रही है। ये देखिए फ्रेंड्स ये, और उसी प्रकार फ्रेंड्स यहाँ पर ये देखिए ये है छोटी सी bottle जिसे कट करके जो है तीन से चार इंच का बनाया हुआ है मैंने और इसमें ये मेरा चल रहा है पर्सलिन का पौधा। देखिए कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है फ्रेंड्स यहाँ पर। ये देखिए इन छोटे छोटे जो कंटेनर होते हैं फ्रेंड्स उनमें आराम से चलता है। एक पौधा ये भी है, ये छोटी सी bottle को कट करके फ्रेंड्स ये देखिए ये इसकी आ, कितनी सी है ये देखिए, और नन्ही सी bottle में लगा हुआ है ये पौधा। ये शायद दो इंच या तीन इंच का बना होगा। तो देखिए इसमें भी ये आराम से चल रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कांच का गिलास है, रसोई घर से निकला हुआ था, बिल्कुल वेस्ट था और इसमें मैंने देखिए दो कलर कर दिए, एक आधे में व्हाइट कलर किया है और आधे में मैंने येलो कलर किया है और इसमें मैंने लगा दिया है ये कैक्टस। देखिए कितने अच्छे से ये ग्रो कर रहा है छोटे से कंटेनर में, छोटे से ग्लास में। तो इस प्रकार अगर आपके घर में से भी रसोई में से इस प्रकार के छोटे छोटे ग्लास, छोटे छोटे कप, मग कुछ भी निकले तो उनमें आप प्लांट आराम से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए कितनी खूबसूरती से ये पौधा चल रहा है इसमें और बहुत ही प्यारा भी लग रहा है देखने में। तो इस प्रकार फ्रेंड्स कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो इन छोटे छोटे कंटेनरों में आराम से चलते हैं, इनकी जो जड़ें होती हैं वो बहुत अधिक बड़ी नहीं होती हैं, तो इस प्रकार ये छोटे छोटे कंटेनरों में भी चलते रहते हैं। तो आई होप फ्रेंड्स आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। बाय फ्रेंड्स, फिर मिलूंगी एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। Happy gardening, thank you friends.